आज की वीडियो में हम अंडरस्टैंडिंग Quadrilaterals Exercise 3.2 and Question Number 4 को सॉल्व करेंगे। ठीक है, क्वेश्चन क्या है? How many sides does a regular polygon have if each of its interior angle is 165 degree? ठीक है, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि देखिए हमें इंटीरियर एंगल पता है 165 डिग्री है, ठीक है, और हमसे क्या पूछा है, साइड्स पूछी, साइड्स कितनी है। बट याद रखिएगा रखिएगा कि क्या है, रेगुलर पॉलीगन, केवल पॉलीगन नहीं है, रेगुलर पॉलीगन। एक बार फिर से मैं आपको रिमाइंड कर करा देता हूँ, अगर आपको रिमाइंड ना हो रहा हो या फिर आपको ना समझ में आए तो प्लीज़ आप एक्सरसाइज 3.1 ज़रूर देखिए, उसमें इसके सारे बेसिक्स छिपे हुए हैं। ठीक है, रेगुलर पॉलीगन क्या होता है, लाइक पॉलीगन तो देखिए मिनिमम थ्री साइड चाहिए होती है पॉलीगन कवर करने के लिए। एक क्लोज्ड एंटिटी होती है, लाइक कुछ भी एक बंद हो, ठीक है, तो उसके लिए आपको एटलीस्ट थ्री तो चाहिए ही ना, थ्री लाइन सेगमेंट चाहिए, तब आपका एक पॉलीगन बन सकता है। और वो जो क्लोज्ड होता है, जो आपका पॉलीगन होगा जो क्लोज्ड होगा, थ्री लाइन सेगमेंट से बना होगा, तीन रेखाओं से बना होगा, और उनमें क्या होगा, आपकी जो साइड्स होंगी सभी आपस में इक्वल होंगी। लाइक ये अगर थ्री है तो ये भी थ्री हुई, ये भी थ्री हुई, ठीक है, और एंगल जो है सभी इक्वल होंगे। अगर ये सिक्सटी है तो ये भी सिक्सटी एंड ये भी सिक्सटी, तो इसको क्या कहते हैं आप, रेगुलर पॉलीगन। ठीक है, और इसी में यही कहा है कि इंटीरियर एंगल, इंटीरियर एंगल आपका ये वाला हुआ, एक्सटीरियर बोला तो ये हो जाएगा। इसी तरह से इंटीरियर आपका ये है, इसके बाहर गए तो एक्सटीरियर, इंटीरियर ये है, इसके बाहर ये वाला एक्सटीरियर। तो आपको इंटीरियर एंगल 165 डिग्री दिया हुआ है। ठीक है, आपको करना क्या है कि आपको साइड्स बतानी है। ठीक है, साइड्स के लिए एक आपको मैंने एक फार्मूला बताया था, क्या होता है, एन माइनस टू, साइड्स के लिए नहीं था एक्चुअली, वो फार्मूला था इंटीरियर एंगल जितने भी हैं उनका टोटल सम कितना होगा उसके लिए था। ठीक है, सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स। ठीक है, N minus two into one eighty degree is equal to sum of interior angles. Okay, ठीक है, यही फॉर्मूला था। ओके, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, देखिए अभी यहाँ पे सम ऑफ इंटीरियर एंगल तो हम नहीं कर सकते, केवल हमें क्या पता है, एक ही एंगल पता है 165 डिग्री, लेकिन हमें ये भी पता है कि 165 डिग्री जो है एक एंगल नहीं है, सारे ही एंगल होंगे। और हमें साइड कितना पता है, साइड का साइड ही तो निकालनी है, लेकिन साइड पता नहीं है, साइड यहाँ पे, तो हम इसको इस तरह से नहीं लिख सकते, N minus two into one eighty degree. देखिए हमें एक एंगल पता है 165 डिग्री, इसका मल्टीप्लाई अगर मैं एन से करा दूं तो मुझे sum of N, sum of क्या कहते हैं, सारे एंगल्स का सम नहीं मिल जाएगा, है ना, sum of interior angle. Like देखिए जैसे मेरे पास ये था, ट्रायंगल है, अगर मुझको एक एंगल पता है 60 डिग्री है, और ट्रायंगल में कितने देखिए ट्रायंगल में कितने एंगल है? तीन एंगल है। अगर मुझे ये पता है कि इसके जो एक एंगल है, ठीक है, मुझे साइड नहीं पता है कितनी है, ये एन साइड है। लाइक अगर किसी ने कह दिया तीन साइड है तो क्या ये वन एट्टी आ जाएगा? जी बिल्कुल आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये ट्रायंगल है, ठीक है, इसलिए वन एट्टी आ गया तीन से मल्टीप्लाई करने पे। अगर यही अगर सिक्सटी होता, यहाँ पे अगर हम फाइव से मल्टीप्लाई कर देते तो क्या आ जाता? ये पेंटागन के लिए थी, अगर फाइव साइड है तो ये पेंटागन के लिए है ना, फोर है तो ये क्वाड्री क्वाड्रिलेटरल के लिए हो जाएंगी, ठीक है। बस आपको एक एंगल पता है, उसी हिसाब से आपने यहाँ पे साइडें रख दी। जितने आपके एंगल्स होंगे उतनी ही आपकी साइडें होंगी, ठीक है। जैसे तीन एंगल्स हैं तो तीन साइडें हुई, ठीक है। तो लाइक जो टेबल चलते हैं ना, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, उसी तरह से यहाँ पे भी, ठीक है। अब यहाँ पे हम कुछ नहीं करना है, N minus two into one eighty degree one sixty five N हो जाएगा। अब यहाँ से हम थोड़ा सा इसको कट करेंगे, यहाँ से यहाँ से ये जाएगा सिक्स, सिक्स टाइम में नहीं, ये फाइव से हम कट करके देखते हैं इसे। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, एंड फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, अगेन थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, ओके। तो ये फाइनल इक्वेशन क्या बन के आ रही है हमारी, N minus two into twelve is equal to eleven N, ठीक है। ट्वेल्व एन माइनस का twenty four, eleven N, twelve N इधर है तो इलेवन एन इधर लेके आएंगे तो ये माइनस में हो जाएगा, तो बचेगा क्या हमारा एन बचेगा, और ये माइनस का ट्वेंटी फोर था तो प्लस का ट्वेंटी फोर हो जाएगा। तो हम ये कह सकते हैं कि जो हमें ये पूछा गया था कि ईच एंगल हमारा कितना है, वन सिक्सटी फाइव डिग्री है, और साइडें जो पूछी गई थी वो कितनी थी, ट्वेंटी फोर साइडें थी, ठीक है। होप सो आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.